हे गाइस, कैसे आप सब लोग, स्वागत है आप लोग Spidyverse Gamerz में। सो इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने pojav launcher में डाउनलोड कर सकते हैं AI hunter mod. तो अगर आपको नहीं मालूम कि AI hunter mod क्या होता है, तो आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे मैन हंट के बारे में, जिसमें एक प्लेयर होता है जो अपना गेम को बीट करने की कोशिश करता है और उसमें से कुछ उसके प्लेयर्स होते हैं जो उसे रोकते हैं गेम को बीट करने के लिए। बस वही है इसमें, बट यहाँ पर आपको कोई प्लेयर हंट नहीं करेगा, मतलब कि आप एक समझ लीजिए एक रोबोट है जो आपको ये हंट करेगा, जो आपको गेम बीट करने से रोकेगा। सो फिलहाल के लिए तो मैंने उसे एक्टिवेट कर दिया है और वो मेरे तरफ आता ही होगा थोड़ी देर में। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मुझे उसका आवाज़ आ रहा है और ये देखिए ये आ गया यहाँ पर। और ये गाइज इसे हराना बहुत ज़्यादा मुश्किल है गाइज, इसकी स्पीड मुझसे भी कहीं ज़्यादा है, तो इससे भाग पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। ये देखिए ये आ गया, ओ भाई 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 भाई, इसकी डैमेज भी बहुत ज़्यादा हो जाती है और ये अपने आप अपग्रेड भी होता रहता है, मतलब कि थोड़ा थोड़ा देर में अपने आप स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और इसको मारना और भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। सो, आप इसे भाग तो सकते नहीं है, तो इसे मारना ही एक लास्ट अपॉर्चुनिटी होता है। और यहाँ पर देखिए मेरे आगे सारे ब्लॉक्स जो ख़त्म हो चुके हैं, मैं भाग नहीं सकता, तो मुझे इसे इसी तरीके से हराना पड़ेगा। लेकिन इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा है कि इसे हरा पाना ऑलमोस्ट अभी के, के लिए तो इम्पॉसिबल है बिना टूल्स के। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर हार चुका हूँ और यहाँ पर वो थोड़ी देर में वापस से आता ही होगा, तो मुझ मैं उससे जितना भी ज़्यादा दूर जा सकता हूँ मैं उससे चले जाता हूँ। और अगर आप इसमें एक बार भी हार जाते हैं ना, तो आप वहीं पर आपका जो है जो गेम है वो ख़त्म हो जाता है। तो गाइस वो आ चुका है सामने, मैंने बस एक क्राफ्टिंग टेबल ही बनाया है और वो इतनी जल्दी मेरे पास आ चुका है। तो मुझे अब मैं इससे तो लड़ नहीं सकता, तो ये मुझे मार ही देगा ऑब्वियसली, मैं इससे बिल्कुल भी लड़ नहीं सकता। और इसकी स्पीड आप देख के बता ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा डेवलप हो चुका है, कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो चुका है। तो यहाँ पर मैं रिस्पॉन हो चुका हूँ। तो अगर आपको ये वाली जो मॉड है इसे डाउनलोड करना है ना, तो इस वीडियो को पूरे देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, वरना आप इस मॉड को सही से इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। सो सीधा चलते हैं इसके डाउनलोडिंग प्रोसेस में। तो सबसे पहले आपको अपना pojav launcher ओपन कर लेना, 1.16.5 या फिर 1.17 आप ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको सिंगल प्लेयर के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पर एक वर्ल्ड क्रिएट कर लेना है। मैं रिकमेंड करूँगा कि आपको अपने चीट्स ऑन रखने चाहिए, वरना अगर आपको नहीं भी रखना है तो मैं आपको आगे मैं बता दूंगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर अपना डेटा पैक जो है वो इंस्टॉल करने वाले हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर कुछ ज़्यादा हम लोग यहाँ पर छेड़छाड़ नहीं करते, सीधा वर्ल्ड को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर वर्ल्ड क्रिएट न्यू वर्ल्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद इस वर्ल्ड को पूरे तरीके से क्रिएट होने दीजिए। उसके बाद मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। तो आपको मेरे सीधा डिस्क्रिप्शन में जाना है, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी मीडिया फायर की, आपको इसके ऊपर क्लिक करके उसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली अपने ये जेड आर्चीवर के अंदर जाना है, जेड आर्चीवर के डाउनलोड फोल्डर में आपको ये फाइल मिल जाएगा।
उसके बाद आपको इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने की जो प्रोसेस है वो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इसके ऊपर एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन नजर आ रहा होगा। एक्सट्रैक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर एक थ्री डॉट का ऑप्शन नजर आएगा, उसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर एक बार क्लिक करते हैं ना, उसके अंदर आपको फाइल लिस्ट का एक ऑप्शन नजर आ रहा होगा। उसके अंदर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा शो हिडन फाइल्स। उसके ऊपर आपको इसे इनेबल कर देना है। अगर आप इसे नहीं इनेबल करते हैं ना तो आप आगे वाले स्टेप्स नहीं कर सकते। तो ये वाला पॉइंट जो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। इसके करने के बाद आपको यहाँ पर डिवाइस मेमोरी पे जाना है। डिवाइस मेमोरी में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक नया फोल्डर सर्च करना है जिसका नाम है गेम्स। गेम्स के ऊपर जैसे आप सर्च कर लेते हैं, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको एक नया फोल्डर मिलेगा pojav launcher, उसके अंदर भी आपको चले जाना है। उसके बाद आपको नया फोल्डर सर्च करना है डॉट माइनक्राफ्ट। डॉट माइनक्राफ्ट के अंदर आपको एक नया फोल्डर मिलेगा सेव्स का। सेव्स के फोल्डर के आपको अंदर जाके आपको वो वाला वर्ल्ड सर्च करना है जो आप जिसने आपने अभी अभी क्रिएट किया था। तो मैंने एक वर्ल्ड क्रिएट किया था, लेकिन मुझे याद नहीं मैंने कौन सा क्रिएट किया था। तो यही वाला वर्ल्ड है जो मैंने क्रिएट किया था, जिसके ऊपर मैंने क्लिक किया है। तो यहीं पर आपको अपना इंस्टॉल कर लेता हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने अपने ये वाला वर्ल्ड जो है सबसे टॉप वाला क्रिएट किया था। इस वर्ल्ड के आपको अंदर जाना है। उसके बाद आपको डेटा पैक से एक फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर आपको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर देना है। एक्सट्रैक्ट करती ही आपका जो मॉड है वो पूरी तरीके से इंस्टॉल हो गया है। बस आपको अपना pojav launcher ओपन करना है। तो देखिए यहाँ पर मेरा हो चुका है। बस मैं अपना pojav launcher जल्दी से ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है। तो यहाँ पर मैंने अपना जो pojav launcher है ओपन कर लिया, 1.16.5 का वर्जन मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको सिंपली अपना सिंगल प्लेयर के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने अपना वो वर्ल्ड खोलना है ना जिसमें आपने अपना जो मॉड इंस्टॉल किया था, आपने जो क्रिएट किया था। तो मैंने ये वाला जो वर्ल्ड है वो क्रिएट किया था, उसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं आपको बता दूँ क्या करना है। तो देखिए मेरे यहाँ पर वर्ल्ड ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपका एक से दो सेकंड का लैग लेगा। उसके बाद आपको अपना बैक बटन प्रेस, प्रेस करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओपन टू लैन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर चीट्स को ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ओपन लैन वर्ल्ड को क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका सब कुछ, यहाँ पर चीट्स आपका इनेबल हो चुका है। तो यहाँ पर आपको अपने चैट्स के ऊपर क्लिक करना है, फिर अपना कीबोर्ड ओपन करना है। यहाँ पर आपको लिखना है स्लैश रीलोड। तो यहाँ पर मैं जल्दी से स्लैश रीलोड लिख लेता हूँ और यहाँ पर आपको एंटर के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए आपको एक नया सा ऑप्शन मिल जाएगा। आपको वापस से अपना चैट ओपन करना है, उसके बाद अपना कर्सर को लेके जाके स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपका AI HUNTER स्पॉन हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नॉर्मल में आप हमें यहाँ पर स्पॉन किया गया है, मतलब कि ये थोड़ा बहुत हार्ड होने वाला है इसे हराना, इसीलिए यहाँ पर जल्दी जल्दी मैं अपना वुड्स कलेक्ट कर लेता हूँ। वैसे तो बहुत कम टाइम मिलता है वुड्स कलेक्ट करने के लिए।
इससे हराना भी थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाएगा, लेकिन ये मुझे आवाज़ आ रही है वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है मेरे, इसलिए वो कभी भी मेरे पास आ सकता है, मेरी टपली बजा सकता है। इसलिए मैं थोड़ा सा ऊपर में आऊँ। यहाँ देखिए ये आ चुका है और यहाँ पर मैं अपने फिस्ट से ही हरा सकता हूँ क्योंकि मेरे पास अभी कोई टूल्स तो है नहीं। तो ये देखिए वो आ रहा है, ये देखिए मैं इसे फिस्ट से मारने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये इतनी आसानी से तो मरने वाला है नहीं क्योंकि इसे हराना बहुत ज़्यादा टफ है। फाइनली बहुत सारे फिस्ट मारने के बाद मैंने फाइनली इसे मैनेज कर लिया है कि इसे हरा दिया मैंने अपने फिस्ट से, लेकिन ये वापस से रिस्पॉन होके मेरे तरफ आएगा और इस बार तो ये कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग होगा, इसलिए मैं, मैं जितना जल्दी हो सके यहाँ से भाग जाता हूँ। लेकिन यहाँ पर देखिए ये वापस से आ चुका है मेरी वाट लगाने और ये लिटरली इस बार मेरी वाट लगा के जाएगा क्योंकि इस बार मेरी जो स्पीड है इससे मतलब इसकी जो स्पीड बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा ही है मुझसे। और ये देखिए इसने मुझे मार दिया। तो अगर आपको ये वाली मॉड जो है ये पसंद आए तो वीडियो लाइक कीजिएगा। और ये देखिए मैं पागलों के मेरे पीछे पड़ चुका है और ये मुझे मार के ही रहेगा। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता आपसे नई अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।